नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज हम आप लोगों के सामने एक खास मुलाकात लेके आ रहे हैं। बात हम फिल्मों की करेंगे, फिल्म की राजनीति की करेंगे और किस तरह से फिल्म पे सरकार या फिर भारतीय स्टेट रिएक्ट करती है। हम बात करेंगे Ashish Rajadhyaksha से, जो बहुत पुराने सीनियर पत्रकार हैं और बहुत लंबा काम किया है cinema के ऊपर भी। इनकी नई किताब आई है, John-Ghatak-Tarkovsky citizens film makers and hackers. किताब बहुत ही डिटेल्ड है। सबसे पहले तो इसके किताब लिखने के लिए बधाई और हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। John-Ghatak-Tarkovsky, जॉन फिल्म मेकर के नाम हैं ये तीनों, जॉन एब्राहम घटक, ऋत्विक घटक, तारकोव्स्की रूस के सोवियत यूनियन के, बोलना ज़्यादा सही होगा पॉलिटिकली, सोवियत यूनियन के एक तरह से सिनेमैटिक आइकन्स में से टॉप आई cinema. जॉन एब्राहम, आज के युग में जो लोग हमारे कार्यक्रम को देख रहे होंगे उनमें से ज़्यादातर लोग जॉन एब्राहम के नाम से सिर्फ एक अभिनेता से आइडेंटिफाई करते होंगे। मुझे सबसे पहले तो बताइए कि आपका ये जो काफ़ी हम कहेंगे कि इंट्रीगिंग किस्म का किताब का जो टाइटल है, इसके बारे में ज़रा बताइए, कहाँ से आता है? आपने लिखा है कि एक खास जगह से protest की, विरोध के मंच से निकल के आता है, लेकिन उसके बारे में आपसे सुनना चाहते हैं हम लोग।
ये किताब तो बेसिकली प्राइमरीली वो film and television institute of India में जो बड़ा स्ट्राइक हुआ था दो दो हज़ार पंद्रह साल में, तो उस स्ट्राइक पे ये किताब आधारित है।
जी।
लेकिन किताब का एक स्पैन काफ़ी लंबा है, इमरजेंसी से लेके आज तक। लेकिन बेसिकली इसका कहना यह है कि जो 2000 के बाद जो शिफ्ट हुआ, जब सेल्यूलॉइड टेक्नोलॉजी पूरी ख़त्म हो गई, तो नई टेक्नोलॉजी के साथ नए politics पे आ गए और नए किस्म का एक cinema निकला और उसके साथ नए किस्म के protest मोड्स भी आ गए।
खत्म होने, हम्म,
John-Ghatak-Tarkovsky, ये उनका एक slogan था, स्टूडेंट slogan था, FTII स्टूडेंट्स के slogan था।
छात्रों का FTII के
सबसे पहले उनका slogan 2010 में हो हो Ho Chi Minh we shall fight we shall win, उन्होंने उसके बाद किया आइजनस्टाइन पुडोवकिन।
हम्म, ये तो बहुत हम लोग भी जब छात्र होते थे तब भी हो Ho Chi Minh we shall fight we shall win, तो उस समय के भी ना
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो उन्होंने उसके बाद Eisenstein Pudovkin we shall fight we shall win ऐसे किया था और उसके बाद 2015 में John-Ghatak-Tarkovsky we shall fight we shall win ऐसे उन, उन्होंने slogan था।
हम्म,
तो जॉन अब्राहम, ऋत्विक घटक और आंद्रे तारकोव्स्की हिंदुस्तान के रास्तों में नारे <laughs> जैसे वो डिसेंड आ गए, तो उसमें एक इतिहास रहा।
काफ़ी
जैसे हम जब आपके साथ जैसे you know हम फ़िल्म सोसाइटीज़ में वगैरह जो फ़िल्में देखते थे तो ये नाम थे हमारे।
जी।
तो उसके साथ तो जिन लोगों का की पहचान है जॉन अब्राहम, ऋत्विक घटक, आंद्रे तारकोव्स्की, तो उन लोगों को पॉलिटिसाइज जैसे हुआ तो स्टूडेंट्स का एक मतलब एक कम्युनिटी बिल्डिंग किस्म का एक slogan था ये कि जिन्होंने इन इन नामों का की पहचान हो उस लोगों को अभी रास्तों पर लाना है, ऐसे वो आइडिया।
हम्म। हिंदुस्तान में जब टॉप फ़िल्म के निर्माताओं के मतलब डायरेक्टर्स के बारे में बात होती है, ऋत्विक घटक की तो बात होती है, उनके साथ मृणाल सेन और सत्यजीत रे की भी बात होती है।
हाँ।
सत्यजीत रे का नाम पहले आता है, उसके बाद मृणाल सेन का आता है, घटक का कभी आता है। जॉन अब्राहम के बारे में उतनी ज़्यादा मास लेवल पे चर्चा नहीं होती, सिर्फ जो हम कहते हैं कि cinema कम्युनिटी, जो फिल्म कम्युनिटी है, उन्हीं के बीच में ज़्यादा चर्चा होती है। इसके पीछे क्या कारण रहा है?
नहीं, ऋत्विक घटक बाकी जो ऋत्विक घटक थे वो तो थे ही, लेकिन ऋत्विक घटक FTII में सिखाते थे।
जी, वो फ़र्क था।
हाँ, ऋत्विक घटक एक्चुअली सिखाते थे, वाइस प्रिंसिपल थे।
कुछ समय प्रिंसिपल या डेप्यूटी वाइस प्रिंसिपल भी थे।
वाइस प्रिंसिपल तो ज़्यादा टाइम नहीं थे, लेकिन वो वाइस प्रिंसिपल उसके बाद विजिटिंग फैकल्टी थे और उसके बाद हर साल आते थे। टू थाउजेंड नाइनटीन सिक्सटी से लेकर मिड सेवेंटीज़ जब गए तो फॉर अप्रॉक्सीमेटली अ डेकेड वो हर साल आते थे।
सेवेंटीज़, अर्ली सेवेंटीज़ तक, हाँ जी।
और वो पूरा एक जो जनरेशन है, मणि कौल से लेकर जॉन अब्राहम तक, कमल स्वरूप, इन लोगों को घटक ने डायरेक्टली सिखाया है। तो एक डायरेक्ट कनेक्शन रहा है फ़िल्म एंड टेलीविजन इंस्टीट्यूट का ऋत्विक घटक के साथ। घटक जब चले गए तो एक तरह से ऐसे लगा कि he occupied that campus, he occupied the cultural memory of that campus. तो स्टूडेंट का एक अजीब सा एक protest क्या बोलते हैं, पोस्टर था, गजेंद्र चौहान जब उन्होंने उनको नॉमिनेट किया था as chairman of the governing council, तो slogan ये था कि go away Chauhan, Ghatak was here.
उनको भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने, हाँ,
तो घटक एज रिप्रेजेंट, हाँ, तो Ghatak as representing a certain kind of memory से हम तुम्हें छोड़ने वाले नहीं हैं, हम हैं यहाँ।
कि घटक की जगह गजेंद्र चौहान जैसे आ,
उस किस्म का एक जो एक आइकॉनिक जो एक क्या बोलते हैं लार्जर देन लाइफ क्वालिटी जो है, इस किस्म की क्वालिटी जॉन अब्राहम ने इनहेरिट की थी। John Abraham was also like Ritwik Ghatak. अभी हिंदी स्पीकिंग एरियाज में शायद उनका नाम नहीं होगा, लेकिन केरला में बहुत ही नाम है उनका।
जी।
He is really a very very well known figure in Kerala, again as an iconic figure. और जैसे घटक की रेप्यूटेशन पॉस्थ्यूमस हुई, उसी किस्म की रेप्यूटेशन जॉन अब्राहम की after he left, after he passed away.
जॉन अब्राहम की भी उसके बाद ही हुई। हाँ।
तो धीरे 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 जॉन अब्राहम की फिल्में अभी अवेलेबल हो गई हैं। अभी हमने एक्चुअली जब ये किताब केरला में हमने, ये मलयालम में ट्रांसलेट हुई है, और केरला में जब हमने लॉन्च किया था कोची बियनाले में, तो जॉन अब्राहम की सबसे पहली फिल्म विद्यार्थी इथिले इथिले हमने रेसरे करके दिखाई थी चालीस साल के बाद।
ओके।
तो इस किस्म का एक जो सिनेमैटिक इतिहास जो है इन लोगों के साथ और उन्होंने जो फ़िल्म बनाए थे उस किस्म का जो इतिहास है तो अभी उसका इम्पोर्टेंस हम उसमें देख रहे हैं। It's a very different way of approaching both these names and the films that they made and and the the history the collective shared history जो है उस स्ट्राइक पे बहुत ही इंपॉर्टेंट हुई थी as a political weapon which is a new thing you know this I I mean ये सब पॉलिटिकल फ़िल्म मेकर्स हैं लेकिन इस किस्म का politics इस किस्म के, के सिने politics कहें आपको hmm. कि ये फ़िल्में लेकर पोलिटिसाइज करना इन लोगों के नाम को लेकर this was a new era And this was associated with social media, with a certain kind of virtual community that came up, the, the conversion of these names into memes, you know. अभी घटक की वो एक बहुत फ़ेमस उनकी आखिरी फ़िल्म जुक्ति तक और गप्पो वहाँ पे घटक उत्पल दत्त कैरेक्टर है सत्य कहते हैं कि भाबो भाबो भाबा प्रैक्टिस करो थिंक प्रैक्टिस थिंक
हम्म। हम्म मतलब सोचिए सोचिए सोचने की प्रैक्टिस करिए हाँ।
हाँ तो भाबो भाबो बाबा प्रैक्टिस करो इसकी टी शर्ट्स आज मिलती हैं कलकत्ते में। You know. So that particular kind of shift that takes place into a popular culture, into a kind of a, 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 a domain of memes where these people become larger than life figures.
hmm.
This is a political phenomenon that I was interested in, क्योंकि वो जो स्ट्राइक में उन्होंने इस किस्म की हिस्ट्री को लेकर उन, उन्होंने उनके पॉलिटिकल मटेरियल्स क्रिएट किए थे।
आपकी किताब में एक रिमार्केबल चीज़ लगी कि आपकी शुरुआत मतलब जो कहते हैं ना कि you get into the subject by the 2015 का जो छात्रों का जो आंदोलन हुआ था गजेंद्र चौहान नहीं चाहिए क्योंकि यहाँ घटक थे।
हाँ।
आपने मतलब बहुत ही मार्मिक तरीके से याद दिलाया कि, कि आप कैसे गजेंद्र चौहान जैसे आर्टिस्ट को हमारे चेयर चेयरपर्सन करके आप बिठा सकते हैं। आप कुछ तो उनकी आ, मतलब और भी लोग आए हैं लेकिन शायद गजेंद्र चौहान का स्टेचर सबसे लो था बाकियों की तुलना में। लेकिन उससे शुरुआत करके जैसे आपने शुरू में कहा कि 1975 से लेके अब तक क्या हो रहा है तो एक तरफ़ से विरोध और विद्रोह दोनों के कांस्टेंट नैरेटिव्स आपकी किताब में पूरी तरफ़ से आते हैं। आप ये भी कहते हैं कि एक तरह से 2015 का जो छात्र आंदोलन था वो भी एक जगह जो छात्र आंदोलन के कैंपसेस के टॉप लिस्ट में नहीं आता था। जैसे कोई अगर पूछे किसी को कि कहाँ कहाँ छात्र आंदोलन होते हैं तो मतलब उंगली पे लोग गिना देंगे उन इंस्टीट्यूट्स के नामों में FTII का ज़िक्र नहीं आता है। लेकिन आप बोलते हैं कि उसके बाद और यूनिवर्सिटीज़ में भी जाता है। तो एक तरफ़ तो इस इसकी नैरेटिव निकल के आती है दूसरी तरफ़ किस तरह से स्टेट ने रिस्पॉन्ड किया है। मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग लगा कि आपने नेहरूवियन एरा में कि किस तरह से उस समय की इंडियन स्टेट जो है cinema को कंट्रोल करने के बारे में सोचा और बाद में किस तरह से इवॉल्व हुआ इसके बारे में ज़रा मुझे बताइए।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
बेसिकली um, हिंदुस्तान में ऐसे प्रॉब्लम हुआ है कि हमारी हमारे इंडिपेंडेंस के बहुत पहले हमारी फिल्म इंडस्ट्री बढ़ी है। नॉर्मली um, ऐसे हुआ है कि जैसे अफ्रीकन कंट्रीज़ में या साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ में there was never a film industry indigenous to those nations before in the colonial period.
During the colonial period.
The dependence was always on the colonized countries.
Right.
जैसे Senegalese filmmakers, they do their post production in, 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 in France.
हाँ।
हमारी फिल्म इंडस्ट्री इतनी बड़ी थी लॉन्ग बिफोर इंडिपेंडेंस और इस फिल्म इंडस्ट्री को
मतलब दूसरे दशक से ही शुरू हो गए थे हमारे फ़िल्में बनना हाँ।
हाँ एब्सोल्युटली और उसके उसके पहले मतलब 19 approximately from the First World War basically we were we were more or less one of the world's biggest film industries और इस फिल्म इंडस्ट्री को इंडियन स्टेट ने कॉलोनियल स्टेट ने और उसके बाद इंडिपेंडेंट इंडियन स्टेट ने काफ़ी मतलब विद सस्पिशन देखा है।
हाँ right from the हाँ first हम्म
क्योंकि इन इस इंडस्ट्री का एक नेशनल cinema बनाना मुश्किल रहा है। ऐसे नहीं कि उन्होंने कोशिश नहीं की लेकिन उस पॉपुलर कल्चर को how do you yoke that popular culture towards the ends of the state ये एक्चुअली हिंदुस्तान में हमेशा प्रॉब्लम रहा है।
हम्म
तो cinema को रेगुलेट करना cinema को सेंसर करना और cinema को इम्प्रूव करके एक बेटर cinema बनाना जैसे कि इस फिल्म इंडस्ट्री को धीरे धीरे वाइप आउट करके और दूसरी किस्म की इंडस्ट्री आ जाए जो मतलब एक तरह से आर्ट हाउस हो एक तरह से मतलब अच्छे मार्ग <laughs> you know दिखाए इस किस्म की इंडस्ट्री हो this was a very very big ambition and the film industry is resolutely been failed to be disciplined in this particular way.
हम्म
So that is a that is the the big long, if you like, like like history of this uh, of this cinema.
hmm. हाँ समझते हैं। देखिए आप स्टेट को हमेशा से cinema के साथ मतलब ख़ासतौर से जो नॉन कमर्शियल cinema है हिंदुस्तान में तो एक ट्रेडिशन रहा।
हाँ
शुरू से हमने मतलब दो खांचे कर दिए कि कमर्शियल पॉपुलर cinema जिसको बाद में बॉलीवुड के नाम से जाना जाता था और रीजनल लैंग्वेजेस में उसी जॉनर के फ़िल्में आती थी। और दूसरा जो शुरू हुआ था लेट सिक्सटीज़ में हालाँकि फिफ्टीज़ में भी उस तरह की फ़िल्में होती थी जो अलग किस्म के होती थी। बाद में इनको आर्ट हाउस या फिर न्यू वेव cinema कई तरह के लेबल दिए गए।
हाँ हाँ
1980s में जो पीरियड आप जो बोल रहे थे कि जिस पीरियड में आप लोग आप फिल्म सोसाइटी मूवमेंट में एक्टिव रहे होंगे हम जैसे लोग पत्रकारिता में आए होंगे cinema भी समझ रहे होंगे उस समय एक बहुत ही ब्लास्फेमस अटैक सत्यजीत रे पे हुआ था नरगिस द्वारा कि ये गरीबी दिखाते हैं।
हम्म हाँ।
Cinema का काम गरीबी दिखाना नहीं है सोशल रियलिज्म उनका, उनका काम नहीं है। अच्छी अच्छी बातें बोले। पहले की तुलना में ना ये यहाँ पे आ जाऊँ 2015 का जो आंदोलन था क्योंकि आप उसमें बोलते हैं कि ये सिर्फ़ FTII रिलेटेड आंदोलन नहीं था आ, कारण और भी थे। पहले की तुलना में 2014 के पहले और उसके बाद में स्टेट का रिस्पॉन्स स्टेट की प्रयास कि किस तरह से cinema को अपने विचारधारा अपने इश्यूज़ को प्रमोट करने के लिए कैसे हार्नेस करें उसमें क्या परिवर्तन दिखाई देता है आपको?
Um, that that Nargis Dutt attack actually was very very interesting, you know, in a, in a sense, क्योंकि uh, जिस साल हाँ Actually जिस साल महबूब खान की मदर इंडिया बनी थी उसी साल पथेर पांचाली भी बनी थी।
हाँ। Yeah, we need to, not much is talked about it now. Ji. Right, right.
एक्चुअली 1955 में ऐसे हुआ था कि हिंदुस्तान में अगर किसी को पूछे कि नेशनल cinema क्या है, this is a very important concept in Europe, a national cinema, you know, like a national language.
बिल्कुल।
What can be a national cinema? तो एक तरह से Mehboob Khan could have been one possible contender for India's national cinema. Satyajit Ray could have been another contender.
Another one, हाँ।
अगर ऐसे चॉइस रहा तो you actually had two separate histories in conflict with each other, you know, for what could be India's national cinema.
Right, right.
Now, film, you know, I mean, Hindi cinema में ऐसे चिदानंद दासगुप्ता ने ऐसे कहा है कि that there is a certain kind of default nationalism that the movies produce, कि India is a country mainly because all Indians watch cinema, <laughs> you know. But this is not the official nationalism, this is a popular kind of nationalism.
हाँ। Popular nationalism, हाँ, हाँ।
The, the history of this, so from the Nehruvian period, Indira Gandhi के ज़माने में और उसके बाद लिबरलाइजेशन के बाद अलग-अलग किस्म की हिस्ट्रीज हुई हैं, अलग-अलग किस्म के रेगुलेशंस हुए हैं, सेंसरशिप स्ट्रक्चर्स हैव चेंज्ड. आज के ज़माने में दो किस्म की चीज़ें बहुत ज़्यादा हुई हैं। सबसे पहले डिजिटाइजेशन हुआ।
हम्म,
सो two thousand and, uh, sorry, 2000 में द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट जो हुआ, created a whole new condition of digital governance.
बिल्कुल।
On film, when it turned digital, when actually cinema became digital, so now you have films on OTT platforms, films on the internet, films on social media. तो social media regulation, internet regulation और, uh, OTT regulation में जो अभी हो रहा है, तो censorship has changed from then to this.
अभी तो स्थिति ये हो गई कि कभी भी कुछ भी देखते हैं तो हमेशा ये चिंता होती है कि कहीं हम मेरे इसको देखने की वजह से मेरे पे तो कोई केस नहीं हो जाएगा।
वही तो, वही तो।
इस तरह के केसेस बहुत ही सुनने में आ रहे हैं।
एब्सोल्युटली। तो उस टाइम पे जो सेंसरशिप इश्यूज हुए थे, अभी आज सेंसरशिप कुछ अलग हुआ है। तो मेरा ये कहना है कि अभी 2015 में जो स्ट्राइक हुआ, तो उसके पहले 2014 में जादवपुर यूनिवर्सिटी कैंपस में जो protest हुए थे, उस time that was actually the first major social media kind of driven protest that existed at that time. उसके बाद ऐसे हुआ कि कैंपस में, कैंपसेस ऑफ इंडिया में फ्रीडम ऑन द कैंपस जो था, it was equated with the right to make and show film on that campus. It became a very important com- component part of that. Mm. So, uh, जब, uh, किरोड़ीमल कॉलेज में जो, uh, नकुल सिंह सोहनी के फिल्म का अटैक हुआ था, उसके बाद रोहित वेमुला ने अगस्त 3 2015 में जो एक protest किया था for FTII students and for Nakul Singh Sawhney.
हम्म। जी।
This was a very important development that took place, and FTII filmmakers were very interested in wanting to support campus protests across the country, even as other protests were actually supporting what they were doing in FTII. तो इस किस्म का जो एक politicization हुआ फिल्म का, the right to make films, the right to show films, this became a kind of a very important component part of campus protests from 2014 through to 2019. तो अभी, अ, जो जामिया मिलिया में जो प्रॉब्लम्स हुए और जो अटैक हुआ, अ, बट हाँ दिसंबर 2019 में उस टाइम
हम्म। सी ए ये 2019 में हाँ, उन छात्रों पे जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में भी हुआ था, बाहर से लोग आए थे घुस
जब हाँ तो जो सीसीटीवी कैमरास थे जो मूविंग इमेज कैप्चर्स किए थे उसके बाद पायल कपाड़िया ने नाइट ऑफ नोइंग नथिंग में एक्चुअली वो फुटेज यूज़ किया है।
जी। उनको अवार्ड मिला था इंटरनेट कान में या
कान में हाँ तो उसने जो उस जो अटैक तो लाइब्रेरी में हुआ था उसकी सीसीटीवी कैमरास हैं उस उस हम्म। उस फुटेज को यूज़ जैसे किया था। इस किस्म का फुटेज और इस किस्म का मटेरियल जो है उस उसको लेके एक नया politics बनाना ये एक्चुअली अभी this is become the new career if you like what used to be cinema what used to be censorship
लेकिन आपने एक चीज़ बताया है कि मतलब 2015 का आंदोलन अल्टीमेटली सक्सेसफुल नहीं हो पाया। तो और बाकी बाकी जो आंदोलन भी हुए उसमें अल्टीमेटली छात्रों ने आवाज़ उठाई और उसके बाद उनको पीछे कदम रखने पड़े because state के रूथलेसनेस की वजह से।
हाँ हाँ।
तो इससे आ, मतलब मैं ये समझना चाह रहा हूँ कि ये करंट जो पॉलिटिकल रजीम है हिंदुस्तान में उसने cinema को कैसे अपने पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किया? क्या इसके बारे में कुछ बता सकेंगे आप?
I mean अभी वो कश्मीर फाइल्स बनाते हैं।
जी।
<laughs> So that is actually the the
मतलब मैं मैं आपको इतना ज़्यादा मतलब आप I didn't want to put words in your mouth but I wanted to hear it from you
but that is the that is that particular logic. Now um,
Kerala files Kashmir files अभी और भी बन रहे हैं हाँ।
that's that's more or less more or less uh,
बायोग्राफीज बायोपिक्स बन रहे हैं अलग अलग इतिहास इमेजिन करके। पृथ्वीराज के ऊपर एक पिक्चर बनी थी पिछले साल जो उसी फॉल्स हिस्ट्री को प्रमोट करते हुए।
hmm, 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 yeah right. No I mean uh,
institutional control इसके बारे में ज़रा ज़रा बताएँ। मतलब आपने किताब में लिखा है कि तमाम सारे जो इंस्टीट्यूशंस थे films division children's film society national film archive film archive लोग पूना में जाते थे वहाँ पे समय बिताने के लिए।
हाँ
मैं बहुतों को जानता हूँ जो एटीज़ में वहाँ जाके उन्होंने बहुत अच्छा काम किया।
hmm, hmm,
Directorate of film festivals NFDC तमाम इंस्टीट्यूशंस को मतलब पूरी तरह से मतलब तहस नहस कर दिया।
correct yeah yeah करेक्ट आई मीन इसका एक एक्चुअली इंपॉर्टेंट इतिहास है कि 1951 में मतलब very shortly after the first five year plans were actually put together एक फ़िल्म इंक्वायरी कमेटी बनी थी you know which was led by someone called S K Patil and 1951 film inquiry committee he was a political major political figure in, in Bombay.
ji. जी क्या कोई bureaucrat थे या political leader थे?
He was the chairman of the committee. And उस कमेटी में काफ़ी रिकमेंडेशंस हुए थे कि एक फ़िल्म आर्काइव हो, एक फ़िल्म स्कूल हो और फ़िल्म फेस्टिवल्स के लिए एक मतलब इंस्टीट्यूशन हो। तो काफ़ी मतलब N F D C directorate of film festivals film institute और फ़िल्म आर्काइव्स उस टाइम पे इमेजिन किए थे। 2021 में सिनेमाटोग्राफ एक्ट अमेंडमेंट की शुरुआत हुई और उसी टाइम में ऐसे भी हुआ कि all of these institutions were were effectively merged into what was the NFDC. So it is possible in a way to bookend this period in 1951 में जो imagination था for state control of the cinema, that comes to an end in 2021.
And along with that, there is the reinvention of the Cinematograph Act itself, you know. तो उस टाइम पे एक्चुअली 2021 में उन्होंने क्या किया था कि they actually put together a draft cinematograph bill in which one very important criterion was कि कोई भी अगर फिल्म सेंसर हुई तो उस फिल्म का सेंसरशिप सर्टिफिकेट जो है वो उसको विड्रॉ करना या सेंसर बोर्ड को कहना कि इसको वापस अब चेक कीजिए।
तो इसके हाई पॉइंट्स क्या हैं जो?
This was a state require state uh, privilege that they had of mm. what was known as a super censor. Mm. Now they have they have basically uh, taken that particular thing aside, but they have got a new cinematograph bill. But parallelly, they have another thing which is the data data privacy bill, and they also have the draft provisions on OTT platforms and so on and social media. So censorship जो है has to be looked at in the context of all of these new categories. So एक censorship का नया ज़माना अभी आ गया है हमारा।
सेंसरशिप की बात हो रही है, एक चीज़ बहुत मेरे को अटपटा लगी थी, इसको आप किस तरह से देखते हैं? अभी हाल में हमारे आईएनबी मिनिस्टर अनुराग ठाकुर ने एक दिन प्रेस बयान दिया और उन्होंने स्टेटमेंट जारी किया, पता नहीं ऑफिशियली चिट्ठी भी लिखी गई है नहीं, फिल्म सेंसर्स को कि ओपनहाइमर cinema में ये फलाने सीन डिलीट किए जाएं क्योंकि ये हिंदू सेंसिबिलिटीज़ को हर्ट करती हैं।
हाँ।
तो ये जो फीलिंग है कि हर्ट करती हैं, ये तो पूरी तरह से सब्जेक्टिव असेसमेंट है। जो चीज़ आपको हर्ट करती है कोई ज़रूरी नहीं है कि मेरे को हर्ट करती है।
या या
लेकिन क्या ये मंत्री अगर जो फिल्म को सर्टिफिकेशन देने के बाद फिर से करती है तो एक तरह से पूरा पॉलिटिकल सेंसरशिप हो रहा है, ये कहा जा सकता है?
हाँ बिल्कुल कहा जा सकता है, एब्सोल्युटली कहा जा सकता है। लेकिन इसमें एक्चुअली और एक अलग हिस्ट्री ऐसी है कि हिंदुस्तान में we have two separate rights, okay, associated with cinema. One is Article 19, which is the right of the film makers to freedom, but the second is Article 15, which is the right of the spectator to the movie theatre.
freedom, हाँ हाँ,
You know, I mean, one of the things that is sometimes said, uh, Tamil Nadu में कहते हैं कि that, uh, you know, the arrival of a public has always been defined along lines of caste.
okay,
Mm. It was with the arrival of the movie theater as a new secular space, which was that whoever you are, mm. whatever your, your gender, your age, your, your caste, your religion, your region, buying a movie ticket gave you a right as a new member of the modern public, you know.
okay,
Now, this was a very important right of the spectator to the movie theater, which extended into the right of the spectator to see the film and for the film to address this movie theater. So there is a certain kind of democracy associated with the movie theater as a new institution mm. of the public domain that translates into the narrative structure, if you like, of uh, the cinema itself, mm. you know. This particular right has not been really interrogated in India. So the right of cinema is usually the right of the filmmaker.
okay.
So the increasing misuse,
या फिर film of film film of the जिसको कंट्रोल करने के जिन जो इंस्टीट्यूशंस की responsibility है।
हाँ, and the right of the spectator, because it has not been necessarily explored, this has become increasingly weaponized and misused. कि मेरे हर्ट फीलिंग्स जो हुए हैं तो मेरे लिए तुमने कुछ करना चाहिए.
जी।
So you know, I mean, all the great censorship cases, Raj Kapoor, Satyam Shivam Sundaram, the Tamas case, for example, they were all to do with the fact of some spectators saying that you know मेरी फीलिंग्स हर्ट हुए हैं तो मेरे लिए तो कुछ कुछ करना है.
ji. ji. हम्म।
And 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 the cinematograph bill actually even said के if you gave a written complaint to the I&B ministry, that would be enough for them to basically ask for the film to be either banned or for the censorship certificate, uh, the censor certificate to be withdrawn.
hmm.
This was the cinematograph thing that was actually a major struggle, which I think was in some ways won by the by the people who were struggling.
हाँ। एक आपसे आखिरी सवाल, आप जब हम इंटरव्यू के पहले जब तैयार हो रहे थे और जब आपसे बातचीत कर रहे थे तो आपने जिक्र किया कि कुछ ही दिनों में FTII के स्टूडेंट्स आपकी किताब के ऊपर आ, कुछ चर्चा करेंगे, कुछ इवेंट्स प्लान कर रहे हैं।
हाँ.
तो एक तरह से आपने शुरुआत की अपनी किताब की 2015 के राय हड़ताल से, उस स्ट्राइक से जो आंदोलन हुआ था, जिससे और छात्र आंदोलन हुए थे। बहुत समय के बाद फिर से आंदोलन वापस आए थे हिंदुस्तान के राजनीतिक स्पेस में, वो भी इतने रिप्रेसिव माहौल में, मतलब स्टेट जो करंट पॉलिटिकल रजीम है उसमें उसमें आए थे। तो ये एक तरह से क्या आपको लगता है कि ये complete the full circle, you know, it starts with the book and now we are talking at a time when just about, you know, a series of events is going to begin, you know, initiated by the FTII students, hopefully students of other universities mm. also, they would be talking about your book, because this is a book which is a wonderful book and there are so many windows that one can open. You really need not read it for, you know, mm-hmm. you know, one go cover to cover. You can actually divide it. Okay, आज मैं ये ये 25 पेज पढ़ूंगा, ये दो चैप्टर पढ़ूंगा, and then I will be competent to to look at this thing from one perspective. So uh, tell me about the students getting involved. It's a different generation of students. आठ साल बीत गए उस आंदोलन से।
Yeah, yeah, yeah. No, it's completely.
उस आंदोलन में जो लोग शामिल हुए थे पता नहीं उनमें से कौन कहाँ गए, कितनों को डिग्रीज मिली, इसके बारे में कम से कम जो कॉमन मीडिया है उसमें कोई रिपोर्टाज नहीं हुई है।
Yeah, yeah, yeah. No, एक तरह से I am very very pleased but also sort of slightly anxious. Uh, देखते हैं क्या होगा. But basically from Friday, Saturday and Sunday, uh, the next two day, three, uh, three days later, uh, there's going to be a series of student events, screenings, and a lot of ex-students are going to be coming, including very senior uh, ex-students will be also coming. We're hoping that Saeed Mirza will be with us.
Right, Saeed Mirza ने आपकी किताब का फॉरवर्ड लिखा है।
Then Vir- Virendra Saini,
Saeed middle name Mirza, Akhtar भी है उनके नाम में, नहीं?
Akhtar. Yes, yes, yes.
हाँ,
Yeah, yeah. Um,
वो आप उसके बारे में बोलते भी हैं कि मतलब घटक ने एक सवाल पूछा था।
<laughs> yeah, yeah, yeah. Film maker का, का क्या नाम हो?
हाँ,
You know, सर्गे, उन्होंने कहा था कि तुम्हारे नाम बताओ सर, विनोद चोपड़ा, अशोक आहूजा, ऐसे क्या फिल्म मेकर का नाम होते हैं? सर्गेई मिखाइलोविच आइजनस्टाइन, ऐसे होता है फिल्म मेकर का नाम।
तो ऋत्विक घटक भी तो वैसे ही थे।
नहीं, ऋत्विक कुमार घटक, ऐसे कुछ हाँ Satyajit Ray you know he did not think was a film maker's name तो सईद मिर्ज़ा ने कहा था मैंने नाम बदलू सईद अख्तर मिर्ज़ा।
अच्छा, सत्यजीत रे तो सत्यजीत रे थे।
He said हाँ that is a film maker's name so yeah hopefully Saeed Mirza will be there let us see what what happens
ठीक है, एक बार और बहुत बहुत बधाई, बहुत अच्छी किताब लिखी है, तो आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। और आप लोगों को भी बता दें कि ये किताब जो है John-Ghatak-Tarkovsky citizens film makers and hackers, hackers जो आज की एक चीज़ छूट गई है, हैकर्स मतलब आज कोई भी cinema बना सकता है, मोबाइल खोल के cinema बना, उनके बारे में जिक्र है।
yeah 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 yeah.
तो अपने आप को भी आप लोग फिल्म मेकर समझ सकते हैं, आपकी कितनी स्पेस है आज के कंटेम्प्रेरी टेक्नोलॉजी और कितना सरकार आपको अलाउ करती है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करने के लिए तो आप Ashish Rajadhyaksha की किताब को ज़रूर पढ़िएगा। धन्यवाद।